Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम NET के पाठ्यक्रम में संकलित इकाई 9 निबंध के अंतर्गत उत्तराफाल्गुनी के आसपास निबंध के परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं इस निबंध के महत्वपूर्ण बिंदुओं को। हिंदी ललित निबंध क्षेत्र में सर्वाधिक प्रबलता से उभर कर सामने आने वाले तथा सम्मान के केंद्र कुबेरनाथ राय जी का जन्म सन 1933 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जनपद में हुआ था। धर्मयुग पत्रिका में जो इनका प्रथम निबंध प्रकाशित हुआ था, संपादक ने उसके साथ बड़ी ही मार्मिक स्वल्प टिप्पणी दी थी। चिंतन और अनुभूति में पगे ललित निबंधों की परंपरा में एक सर्वथा नवीन हस्ताक्षर। इस टिप्पणी ने उनके नाम की और भी अधिक धूम मचा दी। कुबेरनाथ राय की प्रसिद्ध कृतियाँ हैं प्रिया नीलकंठी, रस आखेटक, गंधमादन, निषाद बांसुरी, विषाद योग, पर्ण मुकुट, महाकवि की तर्जनी, पत्र मणि पुतुल के नाम, मन पवन की नौका, कामधेनु आदि। यह निबंध शुक्लोत्तर युग के एवं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की ललित निबंध परंपरा के सशक्त निबंधकार कुबेरनाथ राय द्वारा लिखित है। उत्तराफाल्गुनी के आसपास निबंध कुबेरनाथ राय द्वारा रचित विषाद योग निबंध संग्रह में संकलित है। इस निबंध संग्रह में ललित निबंध के साथ साथ अनुचिंतन शीर्षक से कुछ कुछ से वैचारिक निबंध भी संग्रहित किए गए हैं। ललित निबंध शीर्षक में कुल तेरह निबंधों का संकलन किया गया है तथा अनुचिंतन शीर्षक के अंतर्गत नौ विचार प्रधान निबंध लिखे गए हैं। ललित निबंध के शीर्षक इस प्रकार हैं। मुकुलोद्गम, उत्तराफाल्गुनी के आसपास, परास्त नरक, कैक्टस वन की नायिका, यक्ष रात्रि, व्यथा तीर्थ, मेघ मंडूक और आदिम मानव आदिम मन नारायण प्रति नारायण, एक महाकाव्य का जन्म, फटिक शिला, समुद्र संतरण, लंका की एक रात, अशोक फूल, अब और कितनी रात है इत्यादि। उत्तराफाल्गुनी के आसपास एक ललित निबंध है। इसमें लेखक ने शरद ऋतु का वर्णन करते हुए अपने निजी जीवन की मीमांसा भी की है।
आइए देखते हैं इस निबंध के सारांश को। वर्षा ऋतु का अंतिम नक्षत्र उत्तराफाल्गुनी है। उत्तराफाल्गुनी के आसपास नामक निबंध में उत्तराफाल्गुनी को प्रतीकात्मक दृष्टि से प्रतिपादित किया गया है। यह प्रतीक हमारे जीवन की प्रत्येक अवस्था से जुड़ा है। लेखक कहते हैं कि हमारे जीवन में पच्चीसवें वर्ष तक बड़ी मौज मस्ती आनंद रहता है, लेकिन सत्ताईसवें वर्ष तक आते आते जीवन में कठिनाइयों व संघर्षों के संकेत मिलने लगते हैं। तीस वर्ष तक आते आते हम काम, क्रोध और मोह के अंधकार युक्त सुखों को भोगते हैं। तीस वर्ष की आयु सृजनात्मक अवस्था होती है, जिसमें व्यक्ति अपने कार्यों से भावी जीवन की नींव रखता है। तीस वर्ष से चालीस वर्ष तक वह अपने द्वारा किए गए कर्मों का फल भोगता है तथा चालीस वर्ष के पश्चात उसे वृद्धावस्था के संकेत मिलने लगते हैं। इस, उसकी इंद्रियाँ क्षीण होने लगती है, मन का उत्साह कम होने लगता है तथा मन शांत होने लगता है। लेखक को सृष्टि के सृजक ब्रह्मा को बूढ़ा मानने में भी आपत्ति है। उनका कहना है कि जो संपूर्ण विश्व को रचने वाला है वह बूढ़ा कैसे हो सकता है, क्योंकि ब्रह्मा की मूर्ति सभी जगह श्वेत बालों सहित बनी होती है। एक स्थान पर ब्रह्मा जी की युवा मूर्ति को देखकर लेखक को बहुत प्रसन्नता होती है। लेखक ने चालीस वर्ष के बाद की अवस्था को उत्तराफाल्गुनी कहा है तथा इसको जीवन का अंतिम पड़ाव माना है। लेखक कहते हैं कि वास्तव में हमारे जीवन का तीसवां वर्ष किसी पुरुष या नारी की कीर्ति गरिमा को उद्भासित करता है। लेखक इस संदर्भ में विभिन्न प्राचीन महान व्यक्तियों के उदाहरण देते हुए कहते हैं कि गौतम बुद्ध ने उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह त्याग कर अमृत के लिए महाभिनिष्क्रमण किया था। यीशु क्राइस्ट ने तीस वर्ष की अवस्था में ही अपना प्रथम संदेश सरमन ऑन दी माउंट गिरी शिखर प्रजनन दिया था। राजा रामचंद्र प्रभु को भी तीस वर्ष के आसपास ही वनवास हुआ था। सीता का तीसवें वर्ष के आसपास ही सीता हरण हुआ था। इस प्रकार तीसोत्तर दशक जीवन का घनघोर कुरुक्षेत्र तथा सबसे महत्वपूर्ण अवस्था है। लेखक आगे कहते हैं कि चालीस लगने के पश्चात पैंतालीस तक यथास्थिति की उत्तराफाल्गुनी चलती है। चालीसवां वर्ष यानी बुढ़ापा। लेखक चालीस वर्ष से अधिक जीवन जीने को असभ्य, अश्लील तथा अनैतिक कहता है, क्योंकि चालीस वर्ष के बाद जीवन के सहज लक्षणों का परिवर्तन, परिवर्धन, सृजन का आत्मिक और मानसिक स्तरों पर हास्य होने लगता है।
लेखक जब यह जब ये निबंध 1972 ईस्वी में लिख रहे थे तब उनकी उम्र 38 वर्ष थी। इसलिए वे कहते हैं कि अभी मैं अभी मैं जीवन का पूर्वा फाल्गुनी काल भोग रहा हूँ, यद्यपि साथ ही साथ द्वार पर उत्तराफाल्गुनी का आगमन भी देख रहा हूँ। इस अवस्था में लेखक स्वयं को क्रोधी, लोभ तथा कामी अनुभव करता है, परंतु वह इन विकारों को क्रमशः विद्रोह, प्रगति और नवलेखन कहकर पुकारता है। लेखक लेकिन इस बात से चिंतित है कि वह शीघ्र जी शीघ्र ही उत्तराफाल्गुनी अर्थात वृद्धावस्था की वो ओर बढ़ रहा है। वह चाहता है कि चाहे उसका शरीर वृद्ध हो जाए लेकिन उसका मन कभी बूढ़ा ना हो, उसका मानसिक यौवन सदा बना रहे। लेखक मानसिक यौवन को बनाए रखने के लिए कॉलेज में अध्यापन करने का निर्णय करता है, जिससे युवा विद्यार्थियों के मध्य रहने से उनकी आशा, आकांक्षा, उत्साह, साहस, उद्यमता भी उनकी जैसी बनी रहे। लेखक युवा पीढ़ी तथा पुरानी पीढ़ी के संघर्ष को इस निबंध में अभिव्यक्त करते हैं तथा आशा करते हैं कि कल नहीं कल नहीं तो परसों अर्थात भविष्य में पुरानी पीढ़ी का युवा तथा नई युवा पीढ़ी दोनों मिलकर इस शासन एवं व्यवस्था को साथ साथ संचालित करेंगे। अंत में लेखक कहते हैं कि वह स्वयं में अमृत कला का आविष्कार आविष्कार करके उत्तराफाल्गुनी काल को 20-22 वर्ष के लिए अपने अंतर में स्थिर कर दूंगा, चाहे बाहर से चाहे बाहर से शरद बहे, अर्थात चाहे मेरा शरीर बाहर से वृद्ध दिखे, लेकिन मन से मैं सदा जवान ही रहूँगा। इस प्रकार लेखक के व्यंग्य बाण और प्रकृति सौंदर्य से निबंध भावमय बन गया है। तो आइए देखते हैं इस निबंध के महत्वपूर्ण पंक्तियों को। वर्षा ऋतु का अंतिम नक्षत्र है उत्तराफाल्गुनी। हमारे जीवन में गदह पचीसी सावन मन भावन है, बड़ी मौज रहती है, परंतु सत्ताईसवें के आते आते घनघोर घनघोर भाद्रपद के असनी असनी संकेत मिलने लगते हैं और तीसी के वर्षों में हम विद्युन्मय भाद्रपद के काम, क्रोध और मोह का तमृष सुख भोगते हैं। अगली पंक्ति, परंतु जीवन का वह भाग जिस पर हमारे जन्म लेने की सार्थकता सार्थकता निर्भर है, पच्चीस और चालीस या ठेल ठाल कर पैंतालीस के बीच पड़ता है। इसके पूर्व हमारे जीवन की भूमिका या तैयारी का फल, तैयारी का काल है और बाद फलागम या निमिषिष की प्रतीक्षा है। जो हमारे हाथ में था, जिसे करने के लिए हम जन्मे थे, वह वस्तुतः घटित होता है पच्चीस और पैंतालीस के बीच। अगली पंक्ति। जो सर्जक है, जो सृष्टि करता है, वह निश्चय ही चिर युवा होकर होगा। प्राचीन या बहुकालीन का अर्थ जर्जर या बूढ़ा नहीं होता है। जो सर्जक है, पिता है, प्रोफेक्ट है, प्रोफेट है, नई लीग का जनक है, प्रजाता है, वह रूप माधव या रोमांटिक काम किशोर भले ही ना हो, परंतु वह दांत झड़ा, बाल झड़ा, गलितम पलितम मुंडम कैसे हो सकता है। अगली पंक्ति। वास्तव में तीसवां वर्ष जीवन के सम्मुख फन उठाए एक प्रश्न चिन्ह को उपस्थित करता है और इस प्रश्न और उस प्रश्न चिन्ह को पूरा पूरा उसका समाधान मूल्य हमें चुकाना ही पड़ता है। किसी भी पुरुष या नारी की कृति गरिमा इसी प्रश्न चिन्ह की गुरुता और लघुता पर निर्भर करती है। गौतम बुद्ध ने उनतीस की अवस्था में गृह त्याग कर अमृत के लिए महाभिनिष्क्रमण किया। यीशु क्राइस्ट ने तीस वर्ष की अवस्था में अपना प्रथम संदेश सरमन ऑन द माउंट गिरी शिखर प्रवचन दिया था और तैंतीसवें वर्ष में उन्हें सलीब पर चढ़ा दिया गया। उनका समूचा उपदेश काल तीन वर्ष से भी कम रहा। वाल्मीकि के अनुसार रामचंद्र को भी तीस के आसपास ही वास्तव में सत्ताईस वर्ष की वयस में वनवास हुआ था। अगली पंक्ति। परंतु मुझे स्मरण आता है दोस्तोयेव्स्की, जिसने चालीस के बाद ही जीवन को धिक्कार दे दिया था। मैं चालीस वर्ष जी चुका, चालीस वर्ष ही तो असली जीवन काल है। तुम जानते हो कि चालीसवां माने चरम बुढ़ापा। दरअसल चालीस से ज़्यादा जीना असभ्यता है, अश्लीलता है, अनैतिकता है। भला चालीस से आगे कौन जीता? मूर्ख लोग और व्यर्थ लोग। अगली पंक्ति। एक ग्रीक दार्शनिक की उक्ति है कि एक ही नदी में हम दोबारा हाथ नहीं डाल सकते, क्योंकि नदी की धार क्षण प्रतिक्षण और ही और होती जा रही है। काल प्रवाह भी एक दिन है और इसकी भी कोई बूंद स्थिर नहीं। अगली पंक्ति।
तेरह वर्ष पहले का चिंतित समाधान आज व्यर्थ सिद्ध हो गया है। मुझे अन्यत्र चिर यौवन का अनुसंधान करना है। कहीं ना कहीं मेरे ही अंदर अमृता कला की गांठ होगी, उसे ही मुझे आविष्कृत करना होगा। जो बाहर बाहर अप्राप्य है वह सब कुछ भीतर भीतर सुलभ है। मैं अपने ही हृदय समुद्र का मंथन करके प्राण और अमृत के स्रोत किसी चंद्रमा को आविष्कृत करूँगा। तेरह वर्ष पुराना समाधान आज काम नहीं आ सकता। अगली पंक्ति। अतः मैं लेनिन जैसे महान क्रांतिकारी की राय उद्धृत कर रहा हूँ। 1922 ईस्वी में लेनिन ने लिखा था, उस सारी सभ्यता संस्कृति को जो पूंजीवाद निर्मित कर गया है हमें स्वीकार करना होगा और उसके द्वारा ही समाजवाद गढ़ना होगा। पूर्व पीढ़ी के सारे ज्ञान, सारे विज्ञान, सारी यांत्रिकी को स्वीकृत कर लेना होगा, उसकी सारी कला को स्वीकार कर लेना होगा। हम सर्वहारा संस्कृति के निर्माण की की समस्या तब तक हल नहीं कर सकते जब तक यह बात साफ साफ ना समझ लें कि मनुष्य जाति के सारे विकास और संपूर्ण सांस्कृतिक ज्ञान को आह, आहरण किए बिना यह संभव नहीं, और उसे समझकर सर्वहारा संस्कृति की पुनर्रचना करने में हम सफल हो सकेंगे। सर्वहारा संस्कृति अज्ञात शून्य से उपजने वाली चीज़ नहीं है और ना यह उन लोगों के द्वारा गढ़ी ही जा सकती है जो सर्वहारा संस्कृति के विशेषज्ञ विद्वान कहे जाते हैं। ये सब बातें मूर्खतापूर्ण है, उनका इनका कोई अर्थ नहीं होता है। सर्वहारा संस्कृति उसी ज्ञान का स्वाभाविक सहज विकास होगी जिसे पूंजीवादी, सामंतवादी और अमलातांत्रिक व्यवस्थाओं के जुए के नीचे हमारी संपूर्ण जाति ने विकसित किया है। अगली पंक्ति। आज जोखिम वह उठा रहा है जो नदी की वर्तमान धारा के प्रतिकूल धारा के हुक्म को अस्वीकारते हुए कह रहा है। मूल्य भी क्या तोड़ने की चीज़ है, जो तोड़ोगे वह बदला जा सकता है, तोड़ा नहीं जा सकता। अगली पंक्ति। अतः मैं धार के साथ ना बहकर अकेले अकेले अपने अंदर की अमृता कला का आविष्कार करने को कृत संकल्प हूँ। बिना रोध के, बिना तट के जो धार है वह कालमुखी वन्या है, रोधवती और तटनी नहीं। यो यह तो मैं मानता ही हूँ कि सर्जक या रचनाकार के लिए नॉन कन्फर्मिस्ट होना ज़रूरी है। अगली पंक्ति, कवि या किसी भी साहित्येतर क्षेत्र के सर्जक या विधाता को यह बात भी गांठ में बांध लेनी चाहिए कि शत प्रतिशत अस्वीकार या नॉन कन्फर्मिज्म फर्मिज्म से भी रचना या सृजन असंभव हो जाता है। पुराने के अस्वीकार से ही नए का आविष्कार आविष्कार संभव है। यह कुछ हद तक ठीक है, परंतु नए भावों या विचारों के उद्गम के बाद उपकरण या अभिव्यक्ति के साधन का प्रश्न उठता है और इसके लिए इसके लिए नॉन कन्फर्मिज्म को त्याग कर पचहत्तर प्रतिशत पुराने उपकरणों में ही से ही निर्वाचित संशोधित करके कुछ को स्वीकार कर लेना होता है। रचना की आइडिया के आविष्कार के लिए तो अवश्य विद्रोही मन चाहिए, परंतु रचना का कार्य प्रोसेस आइडिया के आविष्कार के साथ ही समाप्त नहीं हो जाता। रचना प्रक्रिया में स्वीकारवादी मन की भी उतनी ही आवश्यकता है, अन्यथा आइडिया या ज्ञान का क्रिया में रूपांतरण रूपांतर संभव नहीं। अतः प्रत्येक सर्जक या विधाता जीवन के चाहे जिस क्षेत्र की बात हो, विद्रोही और स्वीकारवादी दोनों साथ ही साथ होता है। अगली पंक्ति, यह शत प्रतिशत अस्वीकार का दर्शन कभी अस्तित्ववाद का चेहरा लेकर आता है तो कभी नव्य मार्क्सवाद का। क्लासिकल मार्क्सवाद से भिन्न, और ये दोनों मानसिक बौद्धिक स्तर पर मौसेरे भाई हैं। ये एक ही हाशोन्मुख संस्कृति की संतानें हैं। योग शास्त्र में मन की पांच अवस्थाएं कही गई है, क्षिप्त, विक्षिप्त, विमूढ़, विरुद्ध और आरूढ़। ये दोनों दर्शन विमूढ़ स्थिति के दो भिन्न संस्करण हैं, अतः दोनों त्याज्य हैं।